हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। Urdu Leaks में आपको खुश आमदीद कहता हूं। pakistan cricket team South Africa में वनडे सीरीज़ और T20 सीरीज़ जीतने के बाद Zimbabwe के लिए रवाना हुई और आज थोड़ी ही देर पहले pakistan cricket team जो है वो Zimbabwe हरारे पहुंच चुकी है, जहां पे पाकिस्तान Zimbabwe के साथ तीन T20 खेलेगा और उसके बाद दो टेस्ट मैच खेले जाएंगे। 21 अप्रैल, 23 अप्रैल और 25 अप्रैल को तीन T20 जो है वो खेले जाएंगे। बाबर अलेवन में T20 cricket team इस वक्त फुल फॉर्म में है, क्योंकि pakistan cricket team ने साउथ अफ्रीका को साउथ अफ्रीका में तीन एक से सीरीज़ हराई, जिसमें बेहतरीन परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया babar azam ने, फ़खर ज़मान ने, उसके बाद मोहम्मद रिजवान ने। बॉलर्स की भी कारकर्दगी खासी अच्छी रही। तमाम खिलाड़ी और कोचिंग स्टाफ बायोस्फीयर बबल में इस वक्त मौजूद हैं। जनूबी अफ्रीका में भी तमाम स्क्वाड जो है वो होटल तक महदूद रहा, होटल से स्टेडियम, स्टेडियम से होटल, और अब भी तमाम स्क्वाड जो है वो कोविड नाइन्टीन की वजह से जो है वो एक बायोस्फीयर बबल का हिस्सा है। जनूबी अफ्रीका से Zimbabwe हरारे जो है वो टीम पहुंच चुकी है। एक दो दिन स्टे के बाद पाकिस्तानी टीम जो है वो प्रैक्टिस सेशन करेगी। प्रैक्टिस के बाद जो है वो पहला T20 जो है वो 21 अप्रैल को Zimbabwe में खेला जाएगा। babar azam ने गुज़श्ता रोज़ एक इंटरव्यू में बताया कि वो बहुत ही ज़्यादा पुरउम्मीद हैं, बहुत ज़्यादा खुश हैं और अपनी पूरी टीम की परफॉर्मेंस से पूरी टीम और स्पेशली बाबर, स्पेशली फ़खर ज़मान, मोहम्मद रिजवान और फ़हीम अशरफ, शाहीन शाह अफरीदी इस वक्त फॉर्म में हैं और उनका कहना था कि वो पूरी टीम के मशकूर हैं जिनकी वजह से आज जो है वो वनडे सीरीज़ और T20 सीरीज़ जीते और वो पुरउम्मीद है कि Zimbabwe में भी T20 और Test सीरीज़ जीतेंगे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह।